वारानसी सहर जिसके बारे में हमारे ध्रम गरंथों में बहुत से उलेख मिलते हैं जिसमें इस शहर को अती प्राचीन और सबसे पवित्र स्थल के रूप में वर्नित क्या गया है पौडानी कथाओं के अनुसार इस नगर की स्थापना भगवान शिव ने लगबग 5000 वर्ष पूर्व की थी जिस कारण से ये आज एक महतपुन तिर्थ स्थल है ये हिंदू की पवित्र सब्त पुडियों में से एक है ब्रह्म पुरान, लेंग पुरान, मत्से पुरान, अग परन्तु हिंदू परंपराओं के अनुसार वारानसी को इससे भी आत्यंत प्राचीन माना जाता है इस शहर के बारी में एक प्रसिद्य अमडिकी लेखत ने कहा था कि बनारस इतिहास से भी पुरातन है परंपराओं से भी पुराना है वारानसी शहर के बारे में ये भी कहा जाता है कि जब पिर्थवी का निर्मान हुआ था तब रोश्णी की सबसे पहली किरन यहीं परबड़ी थी लंबे काल से वारणसी को अविमुक्त छेत्र, आनंद कानन, महाशंशान, सुरंधन, ब्रह्मवर्त, शुदर्शन, रम्य, एवं कासी नाम से भी संभोतित किया जात माना जाता है और साथ ही साथ, बौध, एवं जैन धर्मों में भी इसे पवित्र माना गया है यह शहर संसार के प्राचिंतम बसे सहरों में से एक है और भारत का प्राचिंतम बसा सहर है भारत के धर्मिक और सांस्कृतिक राजधानी वारानसी से जुरे कई पौरानिक मानेत आभा मदा पूरत में मिलता है महाभरत पुर्व कि साहित्य में किसी भी तिर्थ आधि के बारे में कोई उलेक नहीं है आज के जो तिर्थ fulfil हम देख रहे हैं वे सब के सब तब अधिक्तर वन प्रधेश में थे और मनुश्यों से रहे थे कहीं कहीं आदिवासियों का वास रहा होगा कालंतर में तिर्थों के बारे में कही गई कथाएं अस्तित्व में आई और तिर्थ बढ़ते गए जिसके आसपस नगर और शहर भी वसे वारानसी का नाम दो नदियों वरुना और असी के संगम पर पड़ा भारत की धार्मिक राजधानी की पवित्रियात्रा इस सहर की संस्कृति का गंगा नदी और इसके धार्मिक महत्व से एक अटूट और अहम रिस्ता है कहा जाता है कि ये शहर की विदंतियों से भी प्राचीन है और जब इन सबको एक्कत्रित कर दें तो उस संग्रहे से भी दूना प्राचीन है पौड़ान से एक ऐसा सहर है जहां आपको असंख्य संख्याओं में मंदिर देखने को मिल जाएंगे जो शैव और वैशनब धर्म को समर्पित है ये दोनों ही धर्म हिंदु धर्म के रूप है जो सद्भाव से यहां मौजूद है यहां जैन धर्म का भी परमुक गेंद्र है क्योंकि 23 त देहरों बड़े मंदिर है जो वालानेसी की इतिहास में समय समय पर बनवाए गये हैं इसमें काशी विश्वनात मंदिर अर्ण पुन्ना मंदिर काल भहरव दुर्गा जी का मंदिर संकट मोचन मंदिर तुलसी मानस मंदिर नया विश्वनात मंदिर भारत माता मंदिर संकट देवयो मंदिर वो विशालाक्षी मंदिर प्रमुख है कहा जाता है कि भगवान शिप जी काशी के परमात्मा है इसलिए इसी वज़े से अर्न ग्रह भी अपनी मर्जी से यहां कुछ भी नहीं कर सकते जब तक शिप जी का आदेश नहों ऐसा कहा जाता है कि शनी देवता जब भगवान शिप की खोज में काशी आये थे तब वे उनके मंदिर में लगबख साड़े साथ सालों तक प्रवेश नहीं कर पाये थे आप जब भी कभी काशे विश्वनात मंदिर में जाएंगे मंदिर के बाहर ही आपको शनी देव जी का मंदिर दीख जाएगा ये शहर आध्यत्मी केंदर के साथ साथ आयरुवेद और योग के प्राचीन समगर चिकित्सिक विज्यान से भी जुरा हुआ है वारनसी धर्मिक शहर होने के साथ साथ शिक्षा और संस्कृति का भी प्रमुकेंदर है वैपार के सम्मन्द में आपनी धर्मिक और संस्कृति महत्ता से परे शहर को प्राचीन काल से ही वानेज्य और वैपार का प्रमुकेंदर माना जाता है यह मुख्यत, सोने और चांदी के किये हुए काम और बनारसी सिल्क सारियों के लिए जाना जाता है वारानसी छेत्र में कई गौरवशाली परतिभाव ने जनम लिया जिसमें कई दार्शनिक कवी, लेखख, संगित्य वारानसी में ही रहे जिनमें बल्लाबाचाडिय, रवी दास, स्वामी रामानन, तैलंगे स्वामी, शिवानन्द गोस्वामी, मुन्शी प्रेम चंद, जैशंकर परसाद, आचारी राम चंदर शुकल, पंडित रवी संकर, गिरिजा देवी, पंडित हरी परसाद चौरस्या, एवं उस्ताद बिस मिलना खा, गोस्वामी तुलसी दास जी ने हिंदु धर्म का परम पुज्य गरंत राम चरिते मानस यहीं लिखा था, और गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम परवचन यहीं निकट सारनात में दिया था, वालानसी के अश्व में घाट में एक अजीब और गरीब देते हैं